Hello friends, KSR Academy Commerce Institute के YouTube चैनल पर एक बार फिर से आपका हर्दिक स्वागत है. Financial year 2022-23 complete हो चुका है, अब इसके income tax return filing का time आ चुका है. So income tax return filing के start कप से हो रहे हैं, उसकी end date क्या है, ITR verification के अंदर क्या-क्या changes हुए हैं, और ITR form के अंदर क्या changes हुए हैं, ये आज हम इस वीडियो के अंदर discuss करने वाला, वीडियो बहुत important है, वीडियो को लाश तक देखिएगा. अगर आप new viewer है, प्लीज इस चैनल को जल्दी से जल्दी subscribe कर लिजिएगा. चलिए, सबसे पहले हम शुरू करते हैं किसे starting date क्या होते हैं. हमारों जो financial year होता है, वो 31st March को complete हो जाता है, 31st March एक अप्रेल से new financially start हो जाता है, यानि कि financial year 22, assessment year 23, 24 के जो return होते हैं, वो लगबग अप्रेल के second week तक आ जाते हैं, यानि कि अप्रेल 2023 के second week तक आ जाते हैं, as well as जैसे previous time पे आये थे. इस बार हम respect कर रहे हैं कि government से कि अप्रेल के third week में ये return आ जाये, और पहले ITR 1 और ITR 4 offline utility के द्वारा आएंगे, offline utility आप income tax portal पर जाएंगे, वहाँ पे वहाँ आपको available हो जाएंगे, तो ITR 1 और ITR 4 पेले आपको available हो जाएंगे, इसके बाद जो return से ITR 2, ITR 3 और ITR 5, 6 या आप हो जाएंगे आपके लिए, इसके बाद हम बात करते हैं कि से उसके last date क्या है, यानि कि sir income to sit and filing की last date भी कुछ हुई है, इसके बाद उनको penalty लगाते है, तो यहाँ पर सम्बात कर रहा है individual, HUE, AOE, AOE, AOE और BOE, इन 4 persons जिनका audit नहीं है, यानि कि किसी की business income भी हो रही है, लेकि की एक करोड के नीचे का turnover है, तो उनके लिए जो last date होगी, वो 31st July 2023 होगी, यह हम expectation date मांद रहे है, जो से previous की हिसाब से हम क्याल मांद रहे है, change भी हो सकता है, इस पर government के नौम से हिसाब से government change भी करें, वो भी, लेकिन 31st July 2023 last date होती है, अगर किसी का business है, business से income हो रही है, और उ उसके जो return है, वो 31st October 2023 तक file होगी, यानि कि audit की जो last date होती है, वो 30 September होती है, 30 September के बाद में आपको एक मन्त और दिया जाता है, उन persons के लिए, जिनकी firm audited है, and revise return के लिए आपके पास में date देखेए, 31 December 2023, अगर आप इनके return file कर रहे हैं, तो 31 July तक return file कर ले थे, 31 July के बाद मे कि अगर आपने इनके due date तक return file नहीं किये, तो भी आपकी ये जो last date होगी, वो 31 December 2023 होगी, that means कि assessment year 23, 24 के return filing की भी penalty के साथ में, last date आपकी 31 December 2023 है, तो इस चीज़ का proper ध्यान रखे हैं कि आपको due date से पहले return file कर लेना, इसके बाद हम सरबात करते हैं कि changes in ITR form, ITR form के अंदर क्या है, तो हम ITR 2, ITR 3 file करते हैं, उसमें separate schedule आए गया है, crypto income का, अगर आपकी crypto से income हो रही है, तो आपका separate schedule से आगया, capital gain के अंदर, तो वो आपको वहाँ पे अपने income दिखा दिखा दिए, दूसरी बात हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, sir, अगर आप separate intraday trading collection, यानि कि sir, intraday कर आप separate दिखाना पड़ेगा, इसके बाद हम बात कर रहे हैं, sir, ITR 3 और ITR 4 में, अगर आप old tax regime से new tax regime में जाना चाहते हैं, तो आपके लिए additional question आप से पूछे जाएंगे, वो आपको वहाँ पे reply करना है, और ITR 3 के अंदर और है, sir, family members receive, अगर आप किसी family से loans या advance में अगर कोई receive करते हैं, तो इसकी भी detail आपको separately provide करनी है, वो बात कर रहे है, sir, ITR 3 की, ITR 3, 4, ITR 3, यानि कि sir, ITR 1 और ITR 4 का तो कोई problem नहीं है, लेकिन यहाँ जो बात कर रहे हैं, यह ITR 3 और ITR 4, यहाँ पर जो ITR 4 की बात हमने की हुई है, तो normal है, sir, अगर आप old tax regime से new tax regime में जाना चाहत हैं, तो, इसके बाद बात करते हैं, sir, ITR verification, जैसे ही हम income test return file करते हैं, हमें अपने ITR को verify कराना होता है, यानि कि हमने जो कुछ भी detail वहाँ पर provide की है, वो detail हमने ही provide की है, इस तरह से verify करना होता है, तो पहले जो verification का जो time था, वो आपको 4 मंत का दे रहा था, यानि कि जब भी आपने income test return file किया है, उसके 4 मंत के अंदर-अंदर आपको आपका ITR verify करना था, चाहिए वो आप आधार OTPC करो, bank EVC से करो, net banking के तुरू, send a acknowledgement to by speed post, अगर आप offline speed post send करके भी verification करवा सकते हो, अब उसकी जो date, time है, वो 30 days कर दिया गया, यानि कि sir, पहले 4 महिने से आप verify करा रह तो अभी जो due date है उसकी, यानि कि जब भी आपका ITR file हो जाता है, उसके 30 दिन के अंदर-अंदर आपको आपका ITR verify करना, अगर नहीं कराते हैं, तो आपका ITR invalid माना जाएगा, और अभी भी आपको पता ही है, कि जैसे हम ITR file करते हैं, आपर आपके acknowledgement, simple acknowledgement मिलता है, कि आपने IT ITR file किया हुआ है, बस ऐसा, लेकिन इसके अंदर आपने कितने income दिखाई है, क्या कुछ किया हुआ, यह आपको verification के बाद ही show होता है, तो आप इस चीज़ का proper ध्यान रखें, इसके बाद हम बात करते हैं, 16, अब हम यहाँ पर जब भी हम ITR 1 file करेंगे, या ITR 4, जब फाइल करेंगे, तो हमें form 16, ITR 1 के अंदर हम salary employee है, हमको form 16 के requirement होती है, यह form 16 हमको कब मिलता है, और उसकी upload करने की date इत क्या है, जब सर आपका employer अगर आपका TDS date क्या हुआ है, तो उसकी जो last date है, वो 31st May 2023 है, यानि कि employer को 31st May 2023 तक अपना ITR 4 का, यानि कि quarter 4 का TDS return जमा कराने की date है, तो यहाँ पर सर यह 31st May 2023 इसके पहले भी अगर मिल सकता है, अगर आपके employer ने जल्दी return file कर दिया हो, अब यहाँ पर सर आपको चीज द्यान रखनी है, कि जब भी आप income test return file करें, अपस्समेंट यह 23, 24 का, उसमें आपको क्या-क्या जाद रखा, सबसे पहले आपको यह द् अधार काड है, वो आपके pen card से link है या नहीं, अधर आपका अधार काड अगर आपके pen card से link नहीं है, तो बहुत problems हो जाएगी, दूसरी बात बात कर रहे हैं, अगर आप income test return file कर रहे हैं, अगर आपके पास में offline utility भी आ गई, income tax के और आप income test return file कर रहे हैं, तो उसमें proper तरी TDS है, वो आपका updated हो चुका है या नहीं हो चुका है, अगर आप 31st में से पहले अगर आप return file कर रहे हैं, और आपका TDS है, जो अभी तक updated नहीं हुआ है, तो वो आपको proper check करना है, इसके बाद हम बात करते हैं, check bank is verified, जब भी हम bank aid करते हैं, यानि हमारी जो भी bank होती है, हमे आपका refund आएगा, तो proper तरीके से आप check कर ले हैं, कि आपका ये जो bank है, वो verify है या नहीं, तो आज के वीडियो में हमने बहुत कुछ देखा, I hope कि आपको इस वीडियो में जो कुछ भी बताया गया, वो आपको सही सही clear हो चुका है, अगर आपने अब तक हमारी चैनल को subscribe नहीं किया है, तो जल्दी से जल्दी इस चैनल को subscribe कर लेजएगा, आज के लिए बस इतना ही, नेक्स वीडियो में फिर मुलाकात करते हैं, तब तक के लिए, thank you so much.